एवरीवन, कैसे हैं आप? I hope आप सभी अच्छे हैं। मैं आरोही आप सभी का दिल से welcome करती हूँ। उम्मीद करती हूँ आप सभी सेफ़ होंगे एंड पॉजिटिव होंगे। आज की जो चैनलिंग है वो आपको अलर्ट कराने के लिए है। आ, आप सभी कहीं ना कहीं इसी चीज़ में स्टक हैं कि आप अपनी जर्नी में ना आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं और जो डिवाइन की तरफ से डायरेक्ट मैसेज बताया गया है हम सभी ट्विन मेंबर को, ट्विन सोल्स को और जो अपनी Dm और Df वाली जर्नी में आगे बढ़ रहे हैं, तो आपकी लाइफ में आप हमेशा एक स्टक फील कर रहे हैं, आपकी जर्नी हमेशा आपको रुकी रुकी फील हो रही है और आप इतना इनर वर्क कर रहे हैं, इतना सब कुछ कर रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद भी आपकी जर्नी बिल्कुल भी आगे नहीं बढ़ पा रही है और आप अपने आप को बिल्कुल रुका हुआ, बंधा हुआ फील कर रहे हैं और आप बिल्कुल अपने आप को एक हेल्पलेस फील करते हैं कि आपको ऐसा लगता है कि डिवाइन भी साथ नहीं है, कोई साथ नहीं है, पता नहीं कोई ऐसा मिल जाए जो हमें बता दे हमारा ये ब्लॉकेज है और इस पे हम काम कर लें ताकि हमारी जो जर्नी जहाँ रुकी हुई है वो हमारी शुरू हो जाए। क्योंकि आप सभी कोशिश बहुत कर रहे हैं लेकिन आपको समझ में नहीं आ रहा है कि हम रुक कहाँ गए हैं, हम हमारा कौन सा ऐसा ब्लॉकेज है जिसकी वजह से हम उसे हील करके आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं, जिसे हम हील नहीं कर पा रहे हैं। तो आप सभी ने अब तक अपनी जर्नी में इनर वर्क किया, सभी ने सब कुछ जाना और सभी ने अपने शैडो को अच्छे से हील किया, अपने कर्मा को हील किया, सबसे माफ़ी मांगा, फॉरगिवनेस को अपनाया, लेकिन आपने अपने भीतर के शैडो को बहुत अच्छे से हील किया, लेकिन कहीं ना कहीं जैसे कि शैडो में एक चीज़ आती है जिसे हम कहते हैं मोह का कहते हैं, मोह मतलब कि किसी चीज़ पे डिज़ायर करना, मोह माया जिसे हम कहते हैं। तो आपने हर चीज़ को अपने आप को खींच लिया, हर चीज़ को आपने अच्छे से समझा कि ये सारी चीज़ें जो हैं टेम्परेरी हैं, हमें इन चीज़ों में नहीं फंसना है, जो भी हमें अगर ट्रिगर दे रहा है तो उससे भी हमारा कोई ना कोई राब्ता है, तो आप उनसे माफ़ी मांग के उन्हें फॉरगिव करके आगे बढ़ जाते हैं। लेकिन थोड़ा सा जो आप यहाँ स्टक फील कर रहे हैं, जो आप नहीं आगे बढ़ पा रहे हैं, उसका कारण इतना है कि आपने अपने शैडो को बहुत अच्छे से हील किया है और सारी जगहों से आपने अपनी डिज़ायर की एनर्जी को हटा लिया है, लेकिन कहीं ना कहीं डायरेक्ट इनडायरेक्टली आपने अपनी डिज़ायर को अपने पार्टनर पे फिक्स कर दिया है, अपने Dm पे कर दिया है, अपने Df पे कर दिया है, तो वो आपके मन में एक डिज़ायर वाली एनर्जी बहुत ज़्यादा जनरेट हो गई है। बेशक आपने अपने शैडो को बहुत अच्छे से हील किया है, शैडो को जाना है, अपने डार्क डार्क एनर्जी को भी जाना है, अपने भीतर के डार्क इमोशंस को, डार्क फीलिंग को, जो भी आपके भीतर एक गंदी फीलिंग थी जो आपको बार बार हमेशा उकसाती थी, या आपको ज़्यादा प्रोवोक करती थी किसी काम के लिए, तो वो चीज़ आपको समझ में आ गई है। लेकिन यहाँ आपको बस इतना समझने की ज़रूरत है कि जैसे आपको समझ में तो आ रहा है कि आपका कोई ब्लॉकेज है, लेकिन ये नहीं समझ पा रहे हैं कि हम कहाँ गलती कर रहे हैं। तो आपको थोड़ा सा ध्यान देने की ज़रूरत है। आप जितना Dm Df की एनर्जी को यानी कि उनको मैसेज करने की या उनका वो कर रहे हैं, वो ना कर करके आपको फेथ रखने की ज़रूरत है, आपको भरोसा रखने की ज़रूरत है। आप भरोसे से ज़्यादा ना आप टेंशन ले रहे हो, आप फियर की एनर्जी में जा रहे हो, आप डाउट की एनर्जी में जा रहे हो, तो आप ये गलत कर रहे हो। अगर आप डिवाइन मैस्कुलिन के साथ में हो या नहीं हो, उनको चाहते हो, उनकी एनर्जी को समझते हो, तो आपको ना अपने भीतर के डार्क एनर्जी को जनरेट नहीं होने देना है। आपको पूरी तरह से अवेयरनेस वाली एनर्जी में रहना है, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि कॉस्मिक एनर्जी जनरेट हो रही है 26 से। तो इसमें आप जो अट्रैक्ट करोगे, जो आप सोचोगे, डाउट सोचोगे, डाउट वाली एनर्जी में आओगे, ओवर थिंकिंग वाली एनर्जी में आओगे, जो भी एनर्जी में आओगे वो आप जनरेट बहुत हाईली कर लोगे, क्योंकि इस टाइम आप ना आपकी सोल, आपका माइंड, आपकी बॉडी तीनों डिवाइन के साथ इनलाइटमेंट में रहेंगे। तो जो भी आप चाहोगे, जो आप सोचोगे, वो अट्रैक्ट करोगे। तो मेक श्योर कीजिएगा कि आपकी एनर्जी किस तरह से आपकी जनरेट हो रही है, कहाँ आप अपनी एनर्जी को लगा रहे हो। मैं आपको, अगर आप मेरी सलाह अगर आप फॉलो करें तो मैं यही कहूँगी कि अगले जो पोर्टल आने से आ रहा है हमारा नेक्स्ट पोर्टल, उस तक तब तक आपको ना बिल्कुल पॉजिटिव और बैलेंस के साथ में रहना है अगर आप अपना यूनियन अचीव करना चाहते हैं, क्योंकि ये 10 से 15 दिन आपके लिए बहुत ही अच्छे और बहुत ही मेजर साबित हो सकते हैं। अगर आप बस थोड़ा सा ध्यान के साथ में और थोड़ा सा बैलेंस के साथ में चलोगे तो आप इस एनर्जी को अच्छे से रिसीव कर लोगे। डिवाइन की ब्लेसिंग्स को, आपकी ब्लेसिंग्स को जो आपके लिए आना चाहती हैं वो आप रिसीव कर लोगे, क्योंकि कहीं ना कहीं हम अपनी ब्लेसिंग्स को खुद ही रोक देते हैं। ओवर थिंकिंग करके, डाउटफुल एनर्जी में आकर के हम अपनी एनर्जी को रोक देते हैं। तो फिर हम हमेशा डिवाइन को कोसते रहते हैं कि हमारी विश पूरी नहीं हो रही, हम इतना मैनिफेस्ट कर रहे हैं, इतना मांग रहे हैं, इतना सब कर रहे हैं, तो उसका कोई महत्व नहीं होता तब तक कि जब तक हमें पूरी तरह से डिवाइन पे फेथ ना हो। तो ये आपको अच्छे से ठीक से समझना है और बैलेंस करना है। तो या ये है आपके लिए चैनलिंग। आई होप आपके साथ में रेजोनेट हुई है। रेजोनेट हुई है तो प्लीज़ मुझे लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। साथ में मैं 26 से और 4 अक्टूबर तक डिवाइन यानी Dm और Df की रिलेशनशिप की हीलिंग कराने वाली हूँ, यूनियन को आपको अचीव कराने वाली हूँ। तो आप इसके साथ अगर आप इंटरेस्टेड हो तो मेरे साथ ज्वाइन कर सकते हो। उसके लिए मेरा committee I mean description box में मेरा नंबर है, वहाँ आप मुझे फ़ोन पे यानी व्हाट्सअप या मुझे टेलीग्राम पे कांटेक्ट कर सकते हो और उसके लिए जानकारी ले सकते हो और मेरे साथ क्लासेस ज्वाइन कर सकते हो। तो यार इसी के साथ चलती हूँ, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।